Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक स्टॉक के बारे में जो कि दौलत इन्वेस्टमेंट है। ये स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए आगे के लिए, तो काफ़ी दिन पहले से हमने ये स्टॉक में भी पोजीशन बनाए हुए हैं, तो ये स्टॉक में हमें बने रहना चाहिए कि क्या करना चाहिए, आगे की रणनीति क्या होना चाहिए, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक बार मार्केट का सिनेरियो भी देख लेते हैं। अभी मार्केट में टू परसेंटेज का एक भारी गिरावट देखने को मिला है जो कि निफ्टी में अगर देखते हैं अभी के टाइम पे सत्रह हज़ार एक सौ छियासी पे निफ्टी अभी ट्रेड कर रहा है। तो इसी हिसाब से आपका मन में काफ़ी सारा सवाल होगा कि जिस हिसाब से मार्केट में गिरावट देखने को मिल रहा है तो अभी क्या करना चाहिए, हमें स्टॉक में से निकल जाना चाहिए कि होल्ड करना चाहिए। फ्रेंड्स, मेरा तो हमेशा यही आंसर रहेगा, क्योंकि मार्केट में ये जो गिरावट देखने को मिलता है ये थोड़ा दिन के लिए होता है, क्योंकि मार्केट भले आगे जाना ही है, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता है कि मार्केट में कंटिन्यूसली ये गिरावट रह सकती है, ठीक है। तो जहाँ पे निफ्टी इतना बड़ा सा एक मूवमेंट दे चुका है तो वहाँ पे तो थोड़ा बहुत करेक्शन भी देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए मार्केट में ये करेक्शन जो होता है इसमें आपको अच्छा अच्छा स्टॉक में पोजीशन लेना होता है, ठीक है ना। जो अच्छा अच्छा स्टॉक है अभी का सिनारियो पे बहुत सस्ते सस्ते पे मिल रहा है, तो ये सब टाइम पे उसको आपको खरीदना होता है, ठीक है। जैसे पहले मैंने आपको बताया था कि बहुत सारा स्मॉल कैप था, स्मॉल कैप में हम, हम, हम लोग ने पोजीशन बना के बैठे हुए थे। अभी का टाइम पे लार्ज कैप मिल रहा है तो अभी लार्ज कैप में पोजीशन बनाना है। तो इसमें आपका एक सवाल आता होगा कि पहले तो आप हमेशा स्मॉल कैप स्टॉक के बारे में बताते थे कि यहाँ पे swing trade लेके चल सकते हैं, लेकिन अभी आप वो स्टॉक के बारे में जिक्र नहीं कर रहे हैं, इसका रीजन क्या है? आप अगर ये चीज़ मुझे पूछेंगे तो मेरा एक फ्रेंड भी मेरे को फ़ोन करके पूछ रहा था कि अभी क्या करना चाहिए, जो स्मॉल कैप के बारे में आपने बताया हुआ था वो स्टॉक में से तो अभी मुझे प्रॉफिट तो टारगेट तो अचीव नहीं हुआ है, लेकिन अभी जहाँ पे आप बोल रहे हो कि ये लार्ज कैप स्टॉक को लेके चल सकते हैं, तो अभी क्या करेंगे, अभी वो स्टॉक को लॉस बुक करके यहाँ पे शिफ्ट हो जाना चाहिए जो कि लार्ज कैप स्टॉक में बढ़िया से वैल्यूएशन पे मिल रहा है, जैसे कि पिडिलाइट हुआ, जैसे कि बर्जर पेंट हुआ, जैसे कि हिंदुस्तान यूनिलीवर हुआ, ऐसा स्टॉक ले लेना चाहिए। इसमें मेरा आंसर यही रहेगा फ्रेंड्स, मैं कोई भी एक स्टॉक को लॉस में सेल करने वाला नहीं हूँ। मैं भी खुद भी कोई भी जो भी स्टॉक में मैंने भी खुद पोजीशन बना के बैठा हुआ हूँ तो वहाँ पे मुझे भी अभी लॉस में है, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मैं उसमें से लॉस बुक करके अभी ये सारे लार्ज कैप स्टॉक में एंटर करूँगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जैसे जैसे मेरे पास में कहीं पे प्रॉफिट आता है, जब तक कोई एक स्टॉक में टारगेट अचीव नहीं होता है तब तक मैं वहाँ से नहीं निकलने वाला हूँ। जहाँ पे टारगेट अचीव हो जाएगा उसके बाद में वो अमाउंट को मैं शिफ्ट करके लार्ज कैप में एंटर हो सकता हूँ, ऐसा हो सकता है। लेकिन अगर मुझे फ्रेश इन्वेस्टमेंट अभी करना है तो मेरे पास में सरप्लस मनी है, मुझे अगर फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है तो मैं लार्ज कैप की तरह पहले जाना चाहूँगा, लार्ज कैप की तरफ पहले जाना चाहूँगा, तो उसके बाद में स्मॉल कैप है, ठीक है। तो अभी आप अगर आपके पास में फ्रेश मतलब आपके पास में सरप्लस अमाउंट है तो आप बिल्कुल आप लार्ज कैप स्टॉक को लेके चल सकते हैं। ऐसा मैं नहीं बोलूँगा कि आप वो जो स्टॉक आपने पहले लिया हुआ है स्मॉल कैप स्टॉक से उसमें से लॉस बुक करके निकल के फिर अभी लार्ज कैप स्टॉक लेंगे, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं बोलना चाहूँगा, ठीक है। सारे स्टॉक को होल्ड कीजिए, अपना प्राइस जरूर आएगा।
मार्केट जब थोड़ा बहुत करेक्शन चलता है उस टाइम पे हमारा स्टॉक में भी टारगेट अचीव नहीं होगा, क्योंकि काफ़ी सारा स्टॉक है मार्केट के साथ में, मार्केट जब गिरता है ना उसके साथ में हमारा स्टॉक भी नीचे आता है, स्मॉल कैप स्टॉक है। जैसे मार्केट अभी साइड जोन में चलेगा ना उसके बाद में हमारा सारे स्टॉक में कहीं पे बीस परसेंट डायरेक्टली एक एक दिन में भी जंप हो सकता है, कहीं पे एक एक दिन एक एक दिन में दस परसेंट भी जंप हो सकता है। जैसे आपने कल देखा एजिस लॉजिस्टिक में, ये सब ऑपरेटर एक दिन में उठा के ले जाएंगे मार्केट को, ठीक है ना। तो ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक्स है जहाँ पे वैल्यूएशन उनको दिखता है ना, एक एक दिन में उन्होंने इतना बाइंग करना होता है तो वहाँ पे बीस परसेंट की एक मूवमेंट आ जाता है, ठीक है। ऐसा अगर तीन चार मूवमेंट आ गया अपना टारगेट अचीव हो ही जाता है। तो आपको पेशेंस के साथ में स्टॉक को होल्ड करना जरूरी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज जो बात करेंगे दौलत इन्वेस्टमेंट के बारे में। अगर दौलत इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करना चाहेंगे तो फ्रेंड्स और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आप Stock Market में न्यूली एंटर किए हैं ये वीडियो को जरूर देखिए, ठीक है। यहाँ पे कैसे हम लमसम इन्वेस्टमेंट करके दो लाख रुपए का लमसम इन्वेस्टमेंट करके कैसे एक बढ़िया सा कॉर्पस बना सकते हैं। अगर आपके पास में टू लाख रुपीज़ नहीं है लमसम इन्वेस्टमेंट करने के लिए तो आप एस आई पी करके कैसे एक बढ़िया सा वेल्थ बना सकते हैं, ये वीडियो जरूर देखिए, आपको एक बढ़िया सा नॉलेज मिल सकता है फ्रेंड्स। भले थोड़ा सा टाइम लग सकता है, छब्बीस मिनट का वीडियो हो सकता है, अगर आप थोड़ा सा टाइम भी दे सकते हैं, ट्वेंटी सिक्स मिनट टाइम दे सकते हैं, ठीक है। कल सैटरडे है, संडे है, ये सब वीडियो देख के आप बहुत बढ़िया से सीख सकते हैं, ठीक है। ये सब वीडियो देख लीजिए, उसके साथ में प्ले लिस्ट में ये सारा वीडियो है, वीडियो जरूर देख लीजिए। टेक्निकल टेक्निकल एनालिसिस कैसे करते हैं, मूविंग एवरेज कैसे चेक करता हूँ, ट्रेडिंग व्यू कैसे चेक करता हूँ, Screener डॉट इन कैसे चेक करता हूँ। तो यहाँ पे ये सारा वीडियो आपको जो अगर देखेंगे तो आपको बहुत बढ़िया से नॉलेज मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी जहाँ पे हम बात करते हैं दौलत इन्वेस्टमेंट के बारे में, एक पंद्रह सौ करोड़ की कंपनी है। तो इसी हिसाब से अगर कंपनी में ऑल टाइम हाई अगर देखते हैं यहाँ पे वन ट्वेंटी एट का है, तो अगर हम करंट मार्केट प्राइस देखते हैं, अभी करंट पे दौलत इन्वेस्टमेंट में करंट प्राइस चल रहा है तो ये एटी सेवन के पास में चल रहा है, एटी सेवन पॉइंट नाइन जीरो पे चल रहा है। तो इसी हिसाब से एक बढ़िया सा वैल्यूएशन पे अभी मिल रहा है, लेकिन हमें लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए और कौन सा लेवल होना चाहिए, आप आखिर तक जरूर देखिए। आर ओ सी देखिए, सिक्सटी का आर ओ सी है। अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं, यहाँ पे लास्ट सितंबर में इसका जो था थर्टी थ्री करोड़ का सेल्स हुआ था, अभी का सितंबर में फिफ्टी सेवन करोड़ का सेल्स हुआ है। तो सेल्स के हिसाब से तो बढ़िया सा ग्रोथ नजर आ रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बेसिस की बात करेंगे तो यहाँ पे सेवेंटी करोड़ का सेल्स हुआ था, अभी फिफ्टी सेवन करोड़ का सेल्स हुआ है। तो मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डिक्लाइन जरूर देखने को मिल रहा है। अगर हम ईयर ऑन ईयर पे अगर हम प्रॉफिट की बात करते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी फोर करोड़ का प्रॉफिट था, अभी सितंबर में थर्टी फोर करोड़ का प्रॉफिट है। तो प्रॉफिट क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी जंप हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे फोर्टी फाइव करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था लास्ट जून में, अभी अगर देखते हैं तो थर्टी फोर है। तो ईयर मतलब क्वार्टर क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यहाँ पे डिक्लाइन जरूर देखने को मिला है, लेकिन कंपनी में ईयर ऑन ईयर में बढ़िया सा ग्रोथ दिखा रहा है।
अगर लास्ट चार क्वार्टर का प्रॉफिट देखेंगे फ्रेंड्स, सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट आया है जो कि 180 करोड़ का अभी प्रॉफिट आया है। अगर लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम सेल्स भी देखते हैं 265 करोड़ का सेल्स हुआ है जो कि सबसे हाईएस्ट है। तो यहाँ पे बैलेंस शीट में जाके एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए रिजर्व भी बढ़िया सा ग्रोइंग होते जा रहा है। जहाँ पे हम मार्च 2021 को अगर देखते हैं 346 करोड़ का रिजर्व था, अभी अगर देखते हैं 422 करोड़ का रिजर्व है। रिजर्व में बहुत बढ़िया सा एक बढ़ोतरी देखने को मिल रहा है। तो इसी हिसाब से अगर बोरोइंग की हम बात करते हैं, बोरोइंग ओनली 188 करोड़ का बोरोइंग है इस कंपनी में। तो अगर यहाँ पे हम प्रमोटर का होल्डिंग देखते हैं, सबसे हाईएस्ट प्रमोटर की होल्डिंग है। पहले अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे प्रमोटर एक कांस्टेंट होल्डिंग रखा है जो कि 74.49 परसेंटेज का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। तो एक बेहतरीन होल्डिंग है, लेकिन एक छोटा कंपनी होने की वजह से तो यहाँ पे एफ I ने यहाँ पे उनका स्टेक यहाँ पे नहीं है, ओनली पॉइंट जीरो फोर परसेंटेज है जो कि पहले नहीं था, अभी यहाँ पे उन्होंने थोड़ा सा स्टेक यहाँ पे बाई किए हैं। तो उसके बाद में अभी अगर देखेंगे तो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास में भी बिल्कुल नहीं है और पब्लिक के पास में 25 परसेंटेज का होल्डिंग है। तो एक बढ़िया सा कंपनी का स्टॉक है फाइनेंशियली अगर हम देखेंगे इस कंपनी में अभी आज के दिन में अभी 65 परसेंटेज का यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स, अभी मार्केट रनिंग है। तो इसी बेसिस पे अगर हम यहाँ पे आके एक बार देख लेते हैं कंपनी का ट्रेडिंग व्यू में चार्ट पैटर्न। फ्रेंड्स अगर आपको ट्रेडिंग व्यू नहीं मालूम है, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक सब दिया हुआ है, आप जरूर जाके सीख सकते हैं कैसे ट्रेडिंग व्यू में हम मूविंग एवरेज सेट करते हैं। यहाँ पे रेड कलर जो है हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज को शो कर रहा है जो कि सिंपल मूविंग एवरेज है। अभी अगर ये ब्लैक कलर को देखेंगे ये 200 डे का मूविंग एवरेज को शो कर रहा है। तो इसको हम कैसे सेट करते हैं आप जरूर जाके देख सकते हैं, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे 100 डे का मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है, तो अभी 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आया नहीं है, लेकिन उससे पहले काफ़ी एक बहुत बड़ा सपोर्ट के पास में स्टॉक अभी चल रहा है, ठीक है। इसी हिसाब से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी बार सपोर्ट ले चुका है स्टॉक ने। तो आपको मेरे हिसाब से ये स्टॉक को अभी का मार्केट प्राइस पे आपको लेके चलना चाहिए, क्योंकि रिजल्ट भी बहुत बढ़िया सा रिजल्ट आया है। तो इसी हिसाब से अगर आप इसी लेवल पे बाई करके चलेंगे, आपको 88 के पास में अगर बाई करके चलते हैं, 87 के पास में अगर बाई करके चलते हैं, आप इसको ऑल टाइम हाई तक लेके चल सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आप ऑल टाइम हाई तक ये स्टॉक को लेके चलते हैं 127 तक, आपको कितना परसेंटेज का प्रॉफिट आ सकता है एक बार जरूर देख लेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे आप एंट्री लेते हैं, अगर ऑल टाइम हाई तक ये स्टॉक को आप रखते हैं, यहाँ पे एक 47 परसेंटेज का गेन फ्रेंड्स आपको मिल सकता है, ठीक है। आपका बाइंग रेंज रहेगा 87 से लेके 88 और आपका जो टारगेट रहेगा 127 तक आप टारगेट लेके चल सकते हैं। इसका जो होराइजन है आपको 6 मंथ्स में इसमें 47 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। ऐसा ज़रूरी नहीं है 6 मंथ्स लगेगा, ऐसा हो सकता है 3 मंथ्स में भी आपका टारगेट अचीव हो जाए, ऐसा हो सकता है आपको 7 मंथ्स 8 मंथ्स भी लग सकता है। लेकिन कोई भी स्टॉक आप अगर बाय कर रहे हैं, खुद का एनालिसिस के बेस पे जरूर बाय कीजिए और स्टॉक में पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है।
Stock market में ज़्यादा कुछ मतलब कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, लेकिन अगर आप पेशेंस के साथ में अगर कोई भी स्टॉक आप होल्ड करते हैं तो आपको ज़रूर एक प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। लेकिन फ्रेंड्स पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन ज़रूर रखिए। मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन ज़रूर रखिए। हर एक स्टॉक में मिनिमम आप फाइव परसेंटेज का अलॉटमेंट दीजिए। आप कितना भी अच्छा स्टॉक हो जाए, ठीक है, आपको ज़्यादा वहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, क्योंकि ऐसा कभी-कभी होता है कोई एक स्टॉक साइड जोन में भी जा सकता है, ठीक है। अगर आपने आपका पोर्टफोलियो में ट्वेंटी स्टॉक्स रखा है या कभी भी आपको एक दो स्टॉक एक दो साल तीन साल लग भी सकता है, ऐसा कोई गारंटी नहीं है हर एक साल में आपको प्रॉफिट आ जाएगा, हर एक सिक्स मंथ्स में प्रॉफिट आ जाएगा। आप कोई एक स्टॉक में कभी भी फंस सकते हैं, लेकिन फंस सकते हैं इसका मतलब नहीं है कि कंपनी बर्बाद हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो साइड जोन में जा सकता है, ठीक है। साइड जोन में मतलब एक साल दो साल ऐसे साइड जोन में घूम सकता है, तो उसके लिए आपको बिल्कुल प्रिपेयर रहना है। अगर हम आर एस आई की बात करते हैं, इसमें आर एस आई अभी 49 पे चल रहा है, तो आर एस आई तो 49 पे चल रहा है, लेकिन आपको वैल्यूएशन बहुत बढ़िया मिल रहा है, वो भी आपको देखना चाहिए, क्योंकि मूविंग एवरेज के इस पे भी बढ़िया वैल्यूएशन पे मिल रहा है, और यहाँ पे अगर आप सपोर्ट की बात कर रहे हैं, सपोर्ट पे भी बढ़िया वैल्यूएशन पे मिल रहा है, ठीक है। अभी करंट मार्केट प्राइस पे आप इसको लेके चल सकते हैं, लेकिन लेने से पहले खुद का एनालिसिस करना जरूरी है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आपको एक फोर्टी, फोर्टी सेवन परसेंटेज का प्रॉफिट जरूर देखने को मिल सकता है सिक्स मंथ्स में। बढ़िया सा स्टॉक है, यहाँ पे रिजल्ट भी बहुत बढ़िया सा रिजल्ट आया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक हंड्रेड रुपये का नीचे के भी स्टॉक है, क्योंकि काफ़ी सारा फ्रेंड्स यही भी बोलते हैं कि हमने एक छोटा सा इन्वेस्टमेंट करना है, तो ऐसा स्टॉक बताओ जिसमें हम हंड्रेड रुपये का बिलो का प्राइस में हम बाय करके चल सकते हैं। तो आपके लिए ये स्टॉक ज़रूर उसी हिसाब से आपका पोर्टफोलियो में ज़रूर फिट बैठ सकता है। फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।